महिला ने दीवान जी पर लगाया रिपोर्ट लिखने के एवेज में रिश्वत लेने का आरोप स्पी से की शिकायद खबर शिवपरी जिले के स्पी ओफस से है जहां मंगलवार को स्पी ओफस में आयोजित जनसुनवाई में महिला पहुची खनियधान थाने में पदस एक दीवान जी पर रिपोर्ट लिखने के वज में पांच हज़ार रुपए रिश्वत वसूले का आरोप लगाया है महिला ने स्पी ओफस में शिकायत दर्च कराते हुए रुपए वापस दिलाए जाने और दीवान जी के खिलाफ कारिवाई किये जाने की मांग की है बगवती पतनी मोहित लोदी ने बताया कि पती पतनी के बद्द जगड़ा हो गया था जिसकी शिकायत उसने खनियाधाना थाने में दर्च कराई थी जहां पदस दीवान जी जीतेंद्र राइपुरिया ने उससे रिपोर्ट लिखने के वज़ में पांच हजार रुपए वसूल लिये और मामले में पती के खिलाफ भी कोई कारिवाही नहीं की है महिला ने बताया कि मैंने जब दीवान जिसे पैसे वापस मांगे तो उन्होंने मेरे साथ गाली गलोच की महिला ने पुलिस अदिक्षक से वापस रुपए दिलाए जाने और दीवान जी के खिलाफ रुक कारिवाही के जाने की मांग की है कि यहां एस्प्यों पिस आए किसलिए आए हो थाना खनी नहाना में पांच यह रुपए ले लिए पहले 25 मांगे किसे नहीं ले लिए किस मामले में पती और बतनी अदोनों को जगड़ा था तो फिर रात में आए कोन लोग है अब पैसे लिए दाने की इसना और अच्छास तो इसकी सखाद आपने चारइब नहीं क्वाए अच्छा तो इसकी हाँ ने फोर आपर निगरी है उन्होंने कुछ उस्प Min Adela तका क्या आप और देने कंगा या किस आवितन देने की से मामले में अ वह उग्र के सब्सक्राइब है उन्हों पहुंचा। सब्सक्राइब करने की तो यहां सब्सक्राइब करने की और मेरी मारफीट की और दहीद मांगने की आपके साधी के समय होगा है चार साल होगा तर पांच मी साल चल रहे हैं